रिवर्स को क्लीन करना इंडिया के लिए पिछले कुछ सालों से काफी होट टॉपिक रहा है लेकिन फिर भी कई सारे सप्रेक्ट प्रोजेक्स होने के बावजूद आज तक इंडिया की नदिया साफ क्यों नहीं हो पा रही और इस चीज़ को क्या डिफिकल्ट बना रहा है यही बात हम समझेंगे दोस्तों कुछ मेजर सीज़े यहाँ पर हम समझेंगे जो यहाँ पर जरूरी है फर्स्ट रिवर्स गंदी क्यों होती है दूसरा क्यों प्रोजेक्स सक्सेस्फुल नहीं हो पा रहे और लाश्ट ली पॉसिबल सॉलुशन्स रिवर्स गंदी क्यों है यह सवाल सुनने में काफी बेसिक लगता है क्योंकि यह सवाल वैसे काफी बेसिक ही है और जैसे हम सब जानते है कि हमारे देश में नदियों को खरब करने की बिच्चिस अपसे मेजर रीजन है वो है सीविज डिस्कोजल, इंडुस्रिल एफ्लॉंस का डिस्पोजल, गार्बिच का डंप होना, प्लास्टिक का वहाँ पर डिस्पोज होना और ऐसे ही कारण नदियों को ज्यादा गंदी बनाती है इसके अलावा कुछ शेहरों के अंदर नदियों का कोच डाइवर्ट कर दिया जाना, कुछ जगों पर रिश्रिक्शन लागू करना ये सारी चीज़े भी नदी के पॉल्यूशन को कुछ स्प्रेस्विक जगों पर कॉंसेंट्रेट कर रही है अब रिवर्ट साफ करते समय ज़्यादर लोग कहेंगे कि जो रिजन्स मैंने अभी जश्च बताए उन्हें हमें खतम करना है लेकिन ये इतना easy नहीं है अब समझते कि क्यों river cleaning projects देश में successful नहीं हो पारे पहली बात सबसे best method नदी साफ करने के लिए यही होता है कि नदी के साथ में कुछ भी नहीं किया जाए बस नदी को अकेला छोड़ दो ना उसमें कुछ add करो ना उसमें से कुछ निकालने की कोशिश करो और by time nature अपने आपको heal कर सकता है और ये capability हम पिछले साल देख चुके है जब lockdown हुआ था तो ना सिर्फ इंडिया में लेकिन दुनिया भर में हमने ये देखा कि नदिया अपने आप clean हो गई कुछ जगों पर तो इतनी ज़्यादा clean हो गई कि कई meter deep उनके beds भी उपर से visible थे pollution जगों से हट गया, foul smell कई जगों से हट गया और कई जगों पर जो लंबे समय से नहीं देखी गई animal species थी वो भी वापर फ्रिस्याना शुरू हो गई और ये हो गया था कुछी महिनों के अंदर लेकिन नदी के साथ में कुछ भी नहीं करना, best solution होने के बावजूद इसे करना इतना easy नहीं है सबसे बड़ी problem आज जो हमारे river cleaning project के साथ में ये है कि वो surface cleaning जैसी चीजों पर ध्यान देते है जो successful होना बहुत ज़्यादा rare है वैसे हमारे river cleaning projects के अंदर कई सारे sea waste plants बनाना, industrial effilence को control करना सारी चीज़े mentioned है लेकिन वो इतनी चूटी skill पर है कि उसका ज़्यादा असर कभी भी नहीं हो पाईगा नमरी गंगे project के अंदर 100 से ज़्यादा sea waste projects announce किये गए है लेकिन अगर हम पूरे गंगा के skill को compare करें जो 1000 km का सफर के नदी अलग-अलग states में से cover कर दी है तो ये 100 sewage plants पूरे रेगिस्तान में से चमच के द्वारा रेध हटाने की कोशिश करने जैसा हम कह सकते है जिसके वज़े से ये project कभी भी बड़े level पर successful नहीं हो पाईगा अब government ये जो नदीों को अकेला छोड़ दें वाला solution में बता रहू वो क्यों implement नहीं कर पा रहा है इसके फिज़ी भी multiple reasons है और वो भी हम समझते है सबसे पहला है industrial effluent को shift कराना या उन्हें नदी में dispose करने से रोकना दोस्तों ये कहना बहुत easy होता है कि हमें industries को pollution करने से रोकना चाहिए उन्हें नदियों में कुछ भी dispose नहीं करने देना चाहिए सारा जो industrial effluent है उसे treat करने के बिना पानी में छोड़ना बहुत ज़्यादा गलत है लेकिन at the same time अगर हम दूसरे सैटिस भी बात करें तो industry के लिए एक बहुत बहुत ज़्यादा difficult बात है वहाँ पर government अगर subsidize भी करती है तो भी लंबे समय तक उसे maintain नहीं किया जा सकता है जिसके वज़े से वहाँ के industries के पास में profitability चलने के लिए solution नहीं बचते है और यहाँ पर government interference की जरुद हुने पड़ेगी वो भी बहुत बड़ी scale पर अगर इन ही industries के अंदर के एक और problem के हम बात करें तो again यह कहना बट simple होता है कि इन industry को बंद कर देना चाहिए etc लेकिन at the same time जो contribution आज यह देते है local needs के अंदर या फिर national level पे भी वो भी कई पर देखा नहीं जा सकता है कई सारे बड़ी chemical factories इंडर्शल पाक्स जो इन नदी के किनारे बसे हुए है वो इन पोरे areas के अंदर बड़े पैमाने पर अपना contribution देते है इसलिए उन्हें बंद करना एक solution नहीं है अगला reason दोस्तो जो है वो थोड़ा political है दोस्तो नदिया obviously state boundaries नहीं समझती एक काफी lightly ले सकते है काफी serious ले सकते है लेकिन इस पूरे chain में अगर एक भी jurisdiction फीक्से काम नहीं करती तो उसके जैसे पूरे के पूरे downstream में बसे हुए जगों को इसका बुरा असर देखना पड़ता है अगर आब यमोरनादी का example लो तो दिली के आसपास में इसमें ज़ादर pollution होता है लेकिन दिली में हुए pollution का अंजाम उत्तरपदेश state को भी भुगतना पड़ता है चाहे उनके state के अंदर directly इस pollution का जनम नहीं हुआ हो majority भाग में तो यहाँ पर सारे के सारे states और जो भी regions भी इसमें गुजर रहे है उन्हें uniformly convince करके similar laws बठाने की कोशिश पड़ेगी जो किसी भी government को आज तक स्विस्सुली करने के लिए possible नहीं हुआ है और यह एक बहुत difficult चीज़ बन जाती है politically sustain करने के लिए और इसका जैसे भी नदिया पूरे length में साफ नहीं हो पारी और एक जग़ा पर गंदगी होने का जैसे पूरे length में वो फैल जाती है आकरी है बहुत बड़ा financial strain दोस्तो नदिया साफ करने एक priority तो है लेकिन जितना बड़ा यह task है उसके इसब से financial constraints obviously बैटते है CVS treatment plants बनाना सस्ता नहीं होता है पूरे के पूरे industry का nature by time shift करना भी easy नहीं होता है इसके अलावा कई सरे traditional चीजे जो लंबे समय से mismanagement होने के वज़े से already settled हो चुके है उन्हें भी ठीक करना बिल्कुल भी easy नहीं है जिसके वजह से river cleaning projects बड़े level पर successful नहीं हो पाते एक और चीज़ आपर मैं add AC करना चाहूंगा कि एक बहुत popular belief हमारे देशी कुछ important नदियों के उपर ऐसा लगाया गया है कि religious activities के वज़े से ज्यादा दर pollution होता है लेकिन data case आप से देखे तो ये ज्यादा बाड़ा सच नहीं है 5% से भी कम pollution जो नदियों के अंदर होता है वो religious waste के वज़े से होता है और वो भी almost पूरी तरीके से organic waste होने के वज़े से direct pollution contributor नहीं बनता है और अपने नदी में बहने के पूरे length में degrade हो जाता है corporate करने की जरुवत है ताकि uniform laws और actions लिये जा सके और पूरे length में नदी पर काम हो सके ताकि एक की गलती का जैसे बाकियों को मुश्किलों का सामना ना करना पड़े दूसरी बात modern technologies पर invest किया जाए ताकि source पर चीज़े साफ रखी जा सके दोस्तो seaweed treatment plants, industrial cleaning plants ये काफी जादा पुरानी technologies हो चुकी है और इनके अंदर modernization लाने की जरुवत है ताकि कम पैसों में ज्यादा fast तरीके से और छोटे scale पर भी ये चीज़े implement की जा सके और आखरी solution यही बचता है कि ये दो चीज़े करने के बाद में उन्हें अकेला छोट दिया जाए ताकि अपने आप nature खुद को heal कर ले तो दोस्तो आज की वीडियो ये थोड़ी अलग थी अगर आपको पसंद आई होगी तो like करना, subscribe करना और मिलेंगे अगले वीडियो में